हे एवरीवन, मैं हूं सुनील, स्वागत है आपका Ecommerce with Sunil चैनल के ऊपर। आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे शॉपसी के ऊपर किस तरीके से हम एडवर्टाइजमेंट रन कर सकते हैं। So step by step process यहाँ पे हम सीखेंगे क्या क्या प्री रिक्विसाइट है किसी भी एडवर्टाइजमेंट कैंपेन को रन करने के लिए, किन किन चीज़ों के बारे में ध्यान देना जरूरत है वो भी हम सीखेंगे इस वीडियो में। जैसे आप जानते हैं कि फ्लिपकार्ट और शॉपसी का लिस्टिंग सभी एक ही प्लेटफॉर्म पर मैनेज हो रहा है अभी के लिए, तो बहुत सारा यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है एडवर्टाइजमेंट को लेके या फिर लिस्टिंग को लेके। शॉपसी के लिस्टिंग को अलग से किस तरीके से एडवर्टाइजमेंट कर सकते हैं वो हम सीखेंगे इस वीडियो में। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा सो that कोई भी इंपॉर्टेंट स्टेप आप यहाँ पे मिस ना करें। So without further ado let's get started. तो यहाँ पे हम पैनल पे हम अपने आ चुके हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे चलेंगे एडवर्टाइजमेंट के सेक्शन के ऊपर, ठीक है। तो एडवर्टाइजिंग पे चले जाते हैं। तो ये जो पैनल है ये कॉमन है आपका फ्लिपकार्ट और शॉपसी के लिए, दोनों का जो रिजल्ट है, दोनों का कैंपिंग आपको इसी में देखने के लिए मिलेगा। तो ये फ्लिपकार्ट अकाउंट पे बहुत कम हमने टेस्टिंग किया हुआ है। यहाँ पे देख सकते हैं जो जो पहले हमने किया हुआ है उस वो सारा यहाँ पे आपको शो करेगा। जैसे smart R O I, C P C का कैंपेन, ऑलमोस्ट और नाइन्टी परसेंट जो कैंपिंग यहाँ पे है सा, सारा स्मार्ट आर ओ आई पे हमने चलाया हुआ है। आज जो है हम लोग स्पेसिफिकली शॉपसी लिस्टिंग के लिए टेस्ट करेंगे कैंपिंग किस तरीके से सेटअप करना है। कुछ कुछ टर्म्स जो इंपॉर्टेंट है उसके बारे में हम पहले डिस्कस कर लेते हैं। अगर आप इन टर्म्स के बारे में ऑलरेडी जानते हैं तो आप वीडियो को आगे तक स्किप कर सकते हैं, आगे बढ़ा सकते हैं। फ्लिपकार्ट एडवर्टाइजमेंट वाले वीडियोस में मैंने ये सारा ऑलरेडी कवर किया हुआ है। अगर वो वीडियो अगर आप देख लेते हैं तो उसमें सारा कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो जाएगा। स्मार्ट आरओआई क्या होता है, सीपीसी क्या होता है, व्यूज क्लिक्स क्या होते हैं, रेवेन्यू आरओआई क्या होता है, ठीक है, वो सारा चीज़ मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है इन डिटेल में। तो वो वीडियो को आप एक बार जरूर एक बार देख लीजिएगा। तो अब देखते हैं हम लोग कैंपिंग शुरू करने के लिए हमको क्या करना है। सबसे पहले यहाँ पे चलेंगे क्रिएट कैंपेन के ऊपर। तो सबसे ओनली कैंपिंग हमको चलाना है, तो यहाँ पे जो कैंपिंग का नाम है उसको भी आपको चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे बेसिकली आपको लिखना है S H O P S Y Shopsy और इसके बाद एक अंडरस्कोर देना है, ठीक है। तो ये आपका जो कैंपिंग का स्ट्रक्चर होगा जो आप लिखेंगे इस तरीके से आपको लिखना है शॉपसी, उसके बाद अंडरस्कोर के बाद आप कुछ भी लिख सकते हैं। आप किसी पर्टिकुलर कैटेगरी का प्रोडक्ट को एडवर्टाइज करना चाहते हैं तो उस कैटेगरी का नाम यहाँ पे लिख दीजिए। किसी पर्टिकुलर ग्रुप ऑफ प्रोडक्ट्स है तो उसका नाम लिख दीजिए, बजट लिख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं बेसिकली मैं जो प्रेफर करता हूँ, मैं यहाँ पे कैंपिंग के साथ कुछ डिटेल्स यहाँ पे डालते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल शॉपसी का लिस्टिंग हो गया, यहाँ पे मैं कितना लिस्टिंग डालूंगा, तो मैं मान लीजिए ट्वेंटी लिस्टिंग यहाँ पे सिलेक्ट करने वाला हूँ, तो ट्वेंटी लिस्टिंग। इसके बाद मैं बजट लिखूंगा, कितना बजट यहाँ पे मैं खर्च करने वाला हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से मैं उसका रीनेम कर देता हूँ सो that जब भी मैं इस कैंपिंग को देखूँ तो मुझे पता चल जाए नाम से ही कि मैंने इस पे कितना लिस्टिंग को ऐड किया था, कितना बजट मैंने रखा था, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कैंपिंग का नाम। यहाँ पे आप कुछ भी दे सकते हैं, बस आपको स्टार्टिंग का जो है इसको शॉपसी अंडरस्कोर डालना है। तो यहाँ पे हम प्रोसेस एक एक करके देखते जाएंगे तो आपको पता चलेगा क्या डिफरेंस है यहाँ पे शॉपसी में और फ्लिपकार्ट में।
अब यहाँ पे आपको लिस्टिंग सिलेक्ट करना है तो फिल्टर कैटेगरी, तो यहाँ पे देखिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है, क्योंकि आप जानते होंगे जब भी हम लिस्टिंग करते हैं शॉप्सी का तो वहाँ पे कैटेगरी में शॉप्सी अंडरस्कोर करके दिखाता है। मैं आपको एक बार दिखाता हूँ। तो यहाँ पे जैसे हम लिस्टिंग पे आए हैं, लिस्टिंग में हमें अगर कैटेगरी में जाऊँगा तो कैटेगरी में आप देख सकते हैं फ्लिपकार्ट जो कैटेगरी होता है वो सारा नॉर्मल दिखाता है। शॉप्सी के लिए अलग से एक कैटेगरी बनाया गया है, यहाँ पे शॉप्सी लिखेगा। यहाँ पे ड्रॉप डाउन में आपका जो है जितना भी शॉप्सी से रिलेटेड जो भी लिस्टिंग हुआ है उन कैटेगरीज को आपको यहाँ पे शो, ठीक है। तो इस तरीके से हमको कैटेगरीज भी अलग यहाँ पे सिलेक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पे आ गए हम लोग, अब सिलेक्ट करेंगे फिल्टर कैटेगरी में और यहाँ पे सिंपली हमको क्या करना है, शॉप्सी लिख देना है, S H O B S Y, ठीक है। अब जितने भी शॉप्सी वाले लिस्टिंग है वो आपको यहाँ पे शो करेंगे। सर्च करके कर रहे हैं तो कोई भी आपका कैटेगरी यहाँ पे नहीं छूटेगा। अब हमको क्या करना है, यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है शॉप्सी को, ठीक है। शॉप्सी मैंने सिलेक्ट कर दिया और यहाँ पे मैंने अप्लाई कर दिया। अप्लाई करते ही जितने भी कैटेगरीज होंगे शॉप्सी के अंडर में वो सारे यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं नाइन कैटेगरी शो कर रहा है। अब यहाँ पे अप्लाई मैंने किया है तो नीचे में जितने भी लिस्टिंग अब मेरे को शो करेंगे वो सारे शॉप्सी के ही होंगे, ठीक है। अब आता है नेक्स्ट फिल्टर, वो होता है सेलिंग प्राइस का। सेलिंग प्राइस के हिसाब से हम फिल्टर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक कैंपिंग मैं चलाना चाहता हूँ ऐसे प्रोडक्ट्स का जो कि एक वन थाउजेंड के ऊपर है, ठीक है, क्योंकि उन प्रोडक्ट्स के ऊपर मैं ज़्यादा पैसा खर्च कर पाऊंगा क्योंकि वहाँ पे मेरा प्रॉफिट मार्जिन ज़्यादा होगा। तो मैं ऐसे प्रोडक्ट्स के लिए अलग से कैंपिंग रन करूँगा। 500 से 1000 के बीच में जो कैंपिंग होगा उसके लिए मैं अलग कैंपिंग रन कर सकता हूँ। तो इस तरीके से आपको टेस्ट करना चाहिए, डिफरेंट प्राइसिंग रेंज को अलग अलग कैंपिंग में डालिए। ऐसा नहीं कि आप एक कैंपिंग में दो सौ रुपये का प्रोडक्ट डाल रहे हैं और और उसी कैंपिंग में फिर 2000 का भी प्रोडक्ट डाल रहे हैं। तो इसमें क्या है कि रिजल्ट्स में वेरिएशन काफ़ी ज़्यादा होगा, जो आपका आर ओ आई होगा वो वो काफ़ी चेंज होते रहेगा। तो यहाँ पे सेलिंग प्राइस को मैं यहाँ पे सॉर्ट करूँगा। फॉर एग्जांपल मुझे चाहिए 500 से लेके 1000 तक जितने भी प्रोडक्ट्स हैं मैं उसको ही अभी लिस्टिंग करना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पे फिल्टर लगा दिया 500 लेके 1000। अब यहाँ पे मैं अप्लाई कर दूंगा, ठीक है। अब नीचे वही प्रोडक्ट मुझे शो करेंगे जो कि 500 के ऊपर है, 1000 से नीचे है। इसके बाद आ गया आपका स्टॉक काउंट। तो स्टॉक काउंट से रिलेटेड कोई भी हमको यहाँ पे फिल्टर नहीं करना है क्योंकि हम उसी प्रोडक्ट को ही एडवर्टाइज करेंगे जिसके जिसका स्टॉक हमारे पास सफिशिएंट होगा। अगर आप चाहते हैं कि कुछ बचा हुआ आपके पास प्रोडक्ट है और जो कि आप बाद में सेल करना नहीं चाहते हैं, उसको बस एडवर्टाइज करके ख़त्म करना चाहते हैं उसका इन्वेंट्री, तो उस केस में आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज जो इन्वेंट्री आपके पास नहीं है उसको आप सिलेक्ट मत करिए, क्योंकि क्या होता है, मान लीजिए आपका कैंपिंग बहुत अच्छा चल रहा है, फिफ्टीन ट्वेंटी के आसपास आपका आर ओ आई आ रहा है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट, और बाद में जाके आपका क्या होता है, स्टॉक खत्म हो जाता है। तो उस केस में आपको क्या है कि उस कैंपिंग को बंद करना पड़ेगा। तो इसमें क्या हो गया, आपका लॉस है। बाद में सेम टाइप का अगर कैंपिंग भी आप रन करते हैं तो मे बी उतना अच्छा रिजल्ट ना दे लेटर स्टेज में।
इसके बाद आ गया डेट एडेड। तो कई बार हम कैंपिंग रन करते हैं न्यू प्रोडक्ट्स के लिए, तो उस केस में हम डेट एडेड को सिलेक्ट करेंगे। जैसे मान लीजिए मुझे चाहिए कि इस महीने में जो भी लिस्टिंग हुआ है उसी प्रोडक्ट को मैं एडवर्टाइज करूंगा, तो मैं यहाँ पे अक्टूबर 1 से लेके अक्टूबर 25 सिलेक्ट कर लूँगा, अप्लाई कर देंगे अभी, तो वही लिस्टिंग आप मुझे शो करेगा जो कि इसी महीने मैंने लिस्टिंग किया हुआ है, जिसके ऊपर सेल्स मेरा बिल्कुल नहीं है या फिर बिल्कुल व्यूज़ नहीं आ रहे हैं, ठीक है। ऐसे प्रोडक्ट्स के ऊपर मैं एडवर्टाइज करूँगा, क्योंकि इसका भी एक अलग बेनिफिट है। आपके जो नए प्रोडक्ट्स हैं उस पर अगर आप एडवर्टाइजमेंट कैंपेन रन करते हैं तो इन that case आपके व्यूज़ बढ़ते हैं, क्लिक्स बढ़ते हैं, और फ्लिपकार्ट भी आपके प्रोडक्ट को फिर फ्लिपकार्ट वो सारा हिस्ट्री को रिकॉर्ड करके रखता है और देखता है किसके ऊपर ज़्यादा क्लिक्स आ रहे थे, उस हिसाब से फिर आपको व्यूज़ देता है ऑर्गेनिकली। इसलिए एडवर्टाइजमेंट आपका काम करता है। न्यू प्रोडक्ट्स के लिए स्पेशली आपको एडवर्टाइजमेंट रन करनी चाहिए, ठीक है। तो अब आ गया हमारा यहाँ पे ऑल लिस्टिंग शो करेगा। तीन यहाँ पे टैब आपको शो कर रहा है। पहला हो गया आपका high potential listing, new listing, custom upload. Flipkart के पास आपका सारा डेटा है कि कौन सा प्रोडक्ट आपका काम कर रहा है, कौन सा प्रोडक्ट के ऊपर ऑर्डर आ रहा है, किसके ऊपर व्यूज आ रहे हैं, किसके ऊपर क्लिक्स आ रहे हैं। तो उस बेसिस के ऊपर उस डाटा को एनालिसिस करके फ्लिपकार्ट आपको कुछ रिकमेंडेशन करता है कि अगर आप इस प्रोडक्ट को आप एडवर्टाइज करते हैं तो इसके ऊपर आपके सेल्स आने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, आरओआई बढ़ने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे। यहाँ पे जब आप फॉरवर्ड करेंगे तो यहाँ पे भी लिखा रहेगा, देख सकते हैं, this listing have high conversion rate, मतलब इस पे सेल्स आने का चांसेस ज़्यादा है लेकिन इसका विजिबिलिटी अभी कम है, तो इस पे अगर हम एडवर्टाइज करते हैं तो इजीली सेल्स आएगा। तो आरओआई अगर ज़्यादा चाहिए आपको तो ये वाला पोटेंशियल लिस्टिंग आप कर सकते हैं। इसके बाद आ गया न्यू लिस्टिंग। तो जैसे हम यहाँ पे फिल्टर कर रहे हैं डेट वाइज की मुझे एक महीने का ही लिस्टिंग चाहिए, तो इसमें क्या होता है न्यू लिस्टिंग में लास्ट थर्टी डेज में जितने भी आपने लिस्टिंग किए हैं उन लिस्टिंग को ये सिलेक्ट कर लेगा। प्रोडक्ट के ऊपर ट्रैक्शन लाने में यानी कि क्लिक्स लाने में हेल्प करता है और उसको बूस्ट अप करता है, उसका जो रैंकिंग होता है उसको बूस्ट करता है। तो ये काम आता है आपका न्यू लिस्टिंग का। आप हमेशा न्यू लिस्टिंग के लिए अलग एडवर्टाइजमेंट करेंगे। तो इस केस में हम यहाँ पे न्यू लिस्टिंग को सिलेक्ट करते हैं, फिर और एक कैंपेन करेंगे जहाँ पे हाई पोटेंशियल लिस्टिंग जो होंगे उसको हम सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर हम कस्टम अपलोड भी करके देखेंगे किस तरीके से हम मैनुअली सिलेक्ट करेंगे कौन सा लिस्टिंग को हमको एडवर्टाइज करना है। तो एक कैंपेन मैं यहाँ पे पहले रन करता हूँ जिसमें मैं न्यू लिस्टिंग को टारगेट करूंगा, ठीक है। तो यहाँ पे न्यू लिस्टिंग मैंने सिलेक्ट किया, तो अभी जो भी प्रोडक्ट्स यहाँ पे मेरे को शो कर रहे हैं वो लास्ट थर्टी डेज के प्रोडक्ट होंगे। आइटम्स पर पेज को इसको बढ़ा देना है। यहाँ पे आपको शो करेगा टोटल आपने कितने लिस्टिंग किए हैं। तो इस केस में यहाँ पे 125 लिस्टिंग हुए हैं लास्ट थर्टी डेज में, तो इसको हम एडवर्टाइज करने वाले हैं। ऊपर में आपको आके सिंपली यहाँ पे जो चेकबॉक्स दिया गया है इसको सिलेक्ट करना है। तो यह देखिए यहाँ पे 40 सिलेक्ट हो गया है। फिर से हम नेक्स्ट पेज पे जाएंगे, यहाँ पे अब ये 14 लिस्टिंग को भी हम सिलेक्ट करेंगे यहाँ पे चेकबॉक्स से। इसी तरीके से हम सारे लिस्टिंग को सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे मैंने जो कैंपेन का नाम है उसको मैंने चेंज किया न्यू लिस्टिंग करके, शॉप्सी न्यू लिस्टिंग। उसके बाद मैंने बजट डाला है, ठीक है। एंड नीचे में देख सकते हैं यहाँ पे रिव्यू सिलेक्टेड में हमने 125 आइटम को सिलेक्ट किया। अब हम नेक्स्ट स्टेप पे चलेंगे।
अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट डिसीजन आपको लेना है किस टाइप का आपको कैंपिंग रन करना है। अब कैंपिंग आपका दो टाइप का होता है, सीपीसी कैंपिंग और स्मार्ट आरओआई कैंपिंग। सीपीसी का मतलब होता है कॉस्ट पर क्लिक। यहाँ पे आपको क्लिक का पैसा देना रहता है। मान लीजिए कोई बायर आपका लिस्टिंग को देखा, देखने का आपको कोई पैसा नहीं देना है, जब तक वो क्लिक नहीं करता आपको कोई भी यहाँ पे पैसा नहीं कटेगा। जब बायर उसको क्लिक करता है, आपके प्रोडक्ट पेज को देखता है, तो यहाँ पे आपका जो है क्लिक का पैसा आपको काटा जाता है, ठीक है। तो जो सीपीसी होता है अलग-अलग कैटेगरी के लिए अलग-अलग होता है। तो मैंने एक लिंक दे दिया डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप देख लीजिए, कंप्लीट आपको पता चल जाएगा कि, कि किस कैटेगरी के लिए आपको कितना सीपीसी पे करना पड़ता है फ्लिपकार्ट कैंपेन्स में। अब स्मार्ट आरओआई क्या है? आरओआई यानी कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। इसमें क्या होता है कि फ्लिपकार्ट का जो है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यहाँ पे काम करता है और वो हमेशा ये ट्राई करता है कि आपका जो आरओआई आपने दिया है, यहाँ पे एस्टिमेट आरओआई आपने जो दिया है उसको कैसे वो अचीव करे। तो वो ऐसा वो पोटेंशियल कस्टमर्स को वो लिस्टिंग्स आपका शो करता है जहाँ पे मैक्सिमम चांसेस होगा कन्वर्जन लाने का, यानी कि सेल्स लाने का। तो मैं हमेशा आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जब भी टेस्टिंग करें इनिशियल स्टेज में, तो आप दोनों को टेस्ट करिए, सीपीसी को अलग से टेस्ट करिए सेम लिस्टिंग्स के लिए और स्मार्ट आरओआई को टेस्ट करिए सेम लिस्टिंग के लिए, तभी आपको पता चलेगा कि कौन से एडवर्टाइजमेंट में आपको ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है। तो हर केस में ये अलग होता है, हर कैटेगरी में अलग होता है। तो मेरे केस में मैं यहाँ पे स्मार्ट आरओआई को प्रीफर करता हूँ कि स्मार्ट आरओआई ज़्यादा बेनिफिशियल होता है, उसमें ज़्यादा मेरे को रेवेन्यू मिलता है या फिर सेल्स मिलता है। आपको आपके केस में देखना पड़ेगा, ठीक। तो यहाँ पे हम स्मार्ट आरओआई सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको कैंपिंग का ड्यूरेशन देना है, तो कैंपिंग ड्यूरेशन आप आज से स्टार्ट कर सकते हैं, कोई भी यहाँ पे फ़र्क नहीं पड़ता है। बहुत सारे सेलर्स नेक्स्ट डे में स्टार्ट करते हैं, तो यहाँ पे आप नेक्स्ट चाहें तो नेक्स्ट डे भी रख सकते हैं। मान लीजिए मुझे रखना है नेक्स्ट डे, तो ट्वेंटी सिक्स को मैं रख दूंगा, रात को बारह बजे से शुरू होगा, ठीक है। जीरो जीरो करके यहाँ पे हम रख देंगे, ठीक है। आज रात से ये शुरू होगा। और एंड डेट में यहाँ पे रिकमेंड नहीं करता हूँ क्योंकि यहाँ पे टोटल बजट आप देख के देखिए, अगर आप एंड डेट यहाँ पे डालते हैं, मान लीजिए मैं यहाँ पे फॉर एग्जांपल थर्टी फर्स्ट डालता हूँ, ठीक है, थर्टी फर्स्ट का ट्वेल्व ए एम डालता हूँ, तो यहाँ पे एंड एंड डेट में अगर डालता हूँ तो यहाँ पे बजट एंड स्केड्यूल, तो यहाँ पे आप जो बजट डालेंगे वो इवनली यहाँ पे स्पेंड होते रहेगा आपके हर दिन में। लेकिन यहाँ पे मैं आपको तो लेकिन मैं यहाँ पे आपको रिकमेंड करता हूँ कि टिल बजट एंड्स करके इसको कर दीजिए, क्योंकि आप जब भी चाहें इन बिटवीन द जब भी कैंपिंग रन हो रहा है, आपको लग रहा है कि ये कैंपिंग प्रॉफिटेबल हो रहा है, कैंपिंग अच्छा चल रहा है और सेल्स आ रहे हैं, तो फिर हम यहाँ पे बजट बढ़ा सकते हैं, बजट को अप डाउन बजट को बढ़ा सकते हैं या फिर कैंपिंग को पॉज कर सकते हैं, जो भी डिसीजन लेना है हम ले सकते हैं। तो यहाँ पे टिल बजट एंड्स मैं यूजुअली रखता हूँ। उसके बाद बजट एंड स्केड्यूल, बजट में यहाँ पे वन थाउजेंड से हम शुरू करेंगे, आगे जाके देखेंगे कैसे परफॉर्म कर रहा है, उस हिसाब से फिर बजट को हम बढ़ाएंगे।
ठीक है, तो बजट एंड स्केड्यूल यहाँ हो गया। अब आता है यहाँ पे एड ग्रुप। एड ग्रुप में देखिए हमने कैटेगरी जो सिलेक्ट किया है, जो प्रोडक्ट्स हमने सिलेक्ट किया है, ये यहाँ पे शो करेगा। मल्टीपल कैटेगरीज के अगर प्रोडक्ट होंगे तो यहाँ पे सारे शो करेंगे आपके टेबल फॉर्मेट में। ठीक है, तो यहाँ पे जो है हमारा home cleaning and bathroom accessories है, तो यहाँ पे 125 प्रोडक्ट्स यहाँ पे सिलेक्ट हुए हैं। अब यहाँ पे देखिए एक्सपेक्टेड आर ओ आई लिख रहा है, तो फ्लिपकार्ट ऑटोमेटिक यहाँ पे इनपुट दे रहा है कि 10.5 का भाई यहाँ पे एक्सपेक्टेड आर ओ आई जो हम देंगे 1.5 का आप सेट करिए, ये फ्लिपकार्ट आपको रिकमेंड कर रहा है। लेकिन आपको क्या करना है, हमेशा यहाँ पे हाईएस्ट को पहले देखना है। हाईएस्ट यहाँ पे कितना गया है, 13.1 गया है। तो यहाँ पे यूजुअली हम स्टार्ट करेंगे इससे ज़्यादा में। ठीक है, तो फॉर एग्जांपल हम 16 यहाँ पे सेट करके देखेंगे और देखेंगे कि यहाँ पे लिए लेता है कि नहीं। हाईएस्ट आर ओ आई प्लस 22% यहाँ पे दिखा रहा है, देखिए। ठीक है, तो मैं 16 से यहाँ पे शुरू करना चाहता हूँ। आगे नेक्स्ट स्टेप पे करने के बाद आपको पता चलेगा कि ये एक्सेप्ट कर रहा है या नहीं कर रहा है। नेक्स्ट आता है आपका बजट लिमिट। बजट लिमिट में आपका कैंपिंग बजट आ गया। ठीक है, यहाँ पे कोई लिमिट हमको सेट नहीं करना है, क्योंकि अगर मान लीजिए अच्छा सेल्स आ रहा है तो हम बजट लिमिट नहीं करेंगे, बजट को उल्टा हम बढ़ा देंगे। इसके बाद आ गया एक्सक्लूड कीवर्ड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें आपको क्या करना है कि ऐसे कीवर्ड्स को एक्सक्लूड कर देना है जो कि सेल्स आपको नहीं लाएंगे। ठीक है, बहुत सारे ऐसे बायर्स आते हैं फ्लिपकार्ट के ऊपर जो कि खरीदने के मूड में नहीं रहते हैं, वो बस चेक करना चाहते हैं प्राइस वगैरह या फिर प्रोडक्ट का फीचर स्पेसिफिकेशन देखना चाहते हैं, राइट। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, एक्सक्लूड कीवर्ड में जाके प्राइस लिख दूंगा, जो प्राइस देखना आ रहा है। इसके बाद स्पेसिफिकेशन, फीचर, तो ऐसे कस्टमर जो कि किसी प्रोडक्ट के ऊपर, जैसे फॉर एग्जांपल मैं मोबाइल सेल कर रहा हूँ तो Realme 8 प्राइस को ही चेक कर रहा है, तो वो प्राइस में इंटरेस्टेड है, वो ना वो आपके प्रोडक्ट में इंटरेस्टेड नहीं है। वो अगर आप इन डिटेल वीडियो चाहते हैं कि कौन-कौन से कीवर्ड्स को हम डिफरेंट कैटेगरीज में एक्सक्लूड कर सकते हैं, तो नीचे कमेंट में जरूर मेंशन करिए, मैं आगे आने वाले वीडियोस में इसको कवर कर लूँगा। ठीक है, तो अब नीचे चलते हैं यहाँ पे और नेक्स्ट स्टेप पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पे देखिए 16 हमने दिया है स्मार्ट आर ओ आई, आप ज़्यादा से शुरू कर सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल आप 20 भी रख सकते हैं। लेकिन कई केसेस में क्या होता है कि फ्लिपकार्ट आपको अलाउ नहीं करता है उतना आर ओ आई एंटर करने का, तो जितना आपको मैक्सिमम अलाउ कर रहा है उतना आपको एंटर कर लेना है। ठीक है, अगर 18 अलाउ करे तो 18 डाल दीजिए, 17 डाल दीजिए, 16 डाल दीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे 16 से मैं शुरू करने वाला हूँ, 16 आर ओ आई, क्योंकि मेरे, मेरे लिए बहुत प्रॉफिटेबल है। ठीक है, तो एक्सपेक्टेड आर ओ आई मैंने 16 रख दिया है। अब फ्लिपकार्ट हमेशा ये ट्राई करेगा कि वो कैसे आर ओ आई 16 हमको ला के देगा, इसी तरीके से वो एडवर्टाइजमेंट को ऑप्टिमाइज करेगा। सिंपली अब देखिए हमारा बजट जो है थाउजेंड रुपीज़ हमने बजट यहाँ पे डाला है, बट हमारे वॉलेट में ऊपर आप देख सकते हैं एट हंड्रेड फिफ्टी फोर रुपीज़ ही है। अब जो है इतना एक्स्ट्रा हमको पे करना है वन फोर्टी फाइव रुपीज़। तो ये पैसा हमारा कहाँ से आता है? तो फ्लिपकार्ट का जो वॉलेट सिस्टम है उसमें आप दो तरीके से रिचार्ज कर सकते हैं। सबसे पहला हो गया आपका जो है सीओडी का रिमिटेंस होता है, जो भी सीओडी वाले ऑर्डर्स होते हैं उसका पैसा कलेक्शन करता है फ्लिपकार्ट, फिर आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करता है। पेमेंट का जो साइकिल आता है उसके दौरान वो ट्रांसफर करता है। तो वो जो अमाउंट फ्लिपकार्ट के पास ऑलरेडी बचा हुआ रहता है सीओडी बैलेंस के रूप में, उसको आप यूज़ कर सकते हैं एडवर्टाइजमेंट के लिए।
दूसरा दूसरा चीज़ आपका है वॉलेट में आप पैसा डाल सकते हैं through net banking, UPI payments करके ऑनलाइन वॉलेट में पैसा डाल सकते हैं एडवर्टाइजमेंट के लिए, ठीक है। तो ये दो तरीका आपको यहाँ पे मिलता है। अब इतना पैसा हमको यहाँ पे ऐड करना है तो सिंपली हम पे एंड क्रिएट कैंपिंग पे चले जाएंगे और टॉप अप वॉलेट अभी हमको दिखा रहा है, टॉप अप वॉलेट पे जाएंगे। अब यहाँ पे आपको ऑप्शन दे रहा है कि वन फोर्टी फाइव रुपीज़ आप डाल सकते हैं अब इस कैंपिंग को शुरू करने के लिए। मैं और भी कैंपिंग यहाँ पे ऐड करना चाहता हूँ तो मैं यहाँ पे टू थाउजेंड रुपीज़ ऐड कर दे रहा हूँ स्ट्रेट अवे, ठीक है। आप चाहे तो ज़्यादा कर सकते हैं, फाइव थाउजेंड, टेन थाउजेंड, तो वो जितना भी सीओडी रिमिटेंस वाला फ़ी होगा वो आपके वॉलेट में आ जाएगा। हाँ, ये, ये जो वॉलेट में आपका फ़ी होता है उसको भी आप फिर से वापस ले सकते हैं अपने बैंक अकाउंट में, तो उसमें कोई झंझट नहीं है। ऐसा नहीं कि एक बार वॉलेट में आप डाल दिए तो उसको फिर बैंक अकाउंट में आप ट्रांसफ़र नहीं कर पाएंगे। जो अनयूटिलाइज्ड मनी होगा उसको ईजिली ट्रांसफ़र कर सकते हैं फिर बैंक अकाउंट में। अब कंटिन्यू करेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे अवेलेबल सीओडी बैलेंस जो होगा अब यहाँ पे शो करेगा, आपका अमाउंट कितना डिडक्ट होने वाला है वो शो करेगा। ऐड मनी पे हम क्लिक कर देते हैं, ठीक है। अमाउंट एडेड सक्सेसफुली, ये तो आपका ट्रांजेक्शन का जो अमाउंट दिखाएगा यहाँ पे। अब जो नया बैलेंस बन गया हमारा two thousand eight hundred fifty four। और बहुत सारे केसेस में क्या होता है कि आपका वॉलेट में पैसा ऐड नहीं होता है, तो उस केस में आप फ्लिपकार्ट को बता सकते हैं कि ये मेरा रेफरेंस आईडी है और अभी तक मेरा वॉलेट में पैसा रिफ्लेक्ट नहीं हुआ है, ठीक है। तो ये आपको सेव करके रख सकते हैं इनकेस आपका यहाँ पे शो नहीं कर रहा है तब, ठीक है। आप देख सकते हैं यहाँ पे वो ऊपर में वॉलेट यहाँ पे शो कर रहा है हमारा, तो इसको हम बंद कर देंगे। अभी सिंपली हम पे एंड क्रिएट कैंपेन पे क्लिक करेंगे, कंटिन्यू करेंगे, कंफर्म कर देंगे, ठीक है। तो अब हमारा यहाँ पे कैंपिंग शुरू हो जाएगा। ट्वेंटी सिक्स रात को हमने डाला है तो ट्वेंटी सिक्स रात से ये हमारा जो कैंपिंग है वो शुरू हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से हम स्मार्ट आरओआई कैंपिंग अपना सिलेक्ट करेंगे। सेम तरीके से आपको सीपीसी कैंपिंग भी रन करना है और दोनों को टेस्ट करना है। फर्स्ट थ्री डेज में आप चला के देखिए, तीन दिन के बाद आप उसको एनालिसिस कीजिए और देखिए कि क्या कौन सा कैंपिंग आपका सेल्स आ रहा है, किस कैंपिंग में सेल्स नहीं आ रहा है। इस कैंपिंग का अलग से हम एनालिसिस वाला पार्ट भी देखेंगे, किस तरीके से ये काम करता है, क्या रिजल्ट आया इसका, कितना हमको आरओआई मिला। नेक्स्ट सेवन डेज के बाद मैं और एक वीडियो लेके आऊँगा जिसमें कि इसको एक्सप्लेन करूँगा। अगर आप लेटेस्ट स्टेज में इस वीडियो को देख रहे हैं तो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा लिंक, उसको आप देख सकते हैं। वहाँ पे हमने कम्प्लीटली एक्सप्लेन किया है कि कैसे आप एडवर्टाइजमेंट कैंपेन को एनालिसिस करेंगे, कैसे उसको ऑप्टिमाइज करेंगे, क्या डिसीजन आपको लेना है एडवर्टाइजमेंट में, सो that आप कम पैसे खर्च करके ज़्यादा से ज़्यादा रेवेन्यू कैसे आप जनरेट कर पाएंगे, ठीक है। तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे किस तरीके से हम सीपीसी कैंपिंग को रन करेंगे और वहाँ पे भी कंप्लीट एक्सप्लेनेशन मैं दूंगा आपको स्टेप बाय स्टेप कैसे आपको सीपीसी कैंपिंग रन करना है। तो अगर आपको ये वीडियो वैल्यूएबल लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करें, शेयर करें और कोई भी आपका अगर डाउट है एडवर्टाइजमेंट से रिलेटेड या फिर ऑनलाइन सेलिंग से रिलेटेड तो नीचे कमेंट में जरूर मेंशन करिए, मैं डेफिनेटली आपका हेल्प करूँगा। आप हमारे Telegram Group को भी ज्वाइन कर सकते हैं, नीचे में आपको उसका भी लिंक मिल जाएगा, सो that आप बाकी सेलर्स के साथ इंटरेक्ट कर पाएँ, अपना कोई भी डाउट है तो उनसे पूछ पाएँ। So that is all for this video. Thank you for watching. Keep selling, keep smiling.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.